नमस्कार, आप देख रहे हैं हिमकॉम न्यूज और मैं हूं आपके साथ Parth Singh. एक तरफ दुनिया का सबसे मजबूत लोकतंत्र नाम है संयुक्त राज्य अमेरिका। यूं तो वह पूरी दुनिया में लोकतंत्र स्थापित करने का दावा करता है, लेकिन मध्य पूर्व में आते ही उसके गर्म तेवर नर्म पड़ने लगते हैं। शायद तेल के कुएं की आर्थिक गहराई इस मजबूत लोकतंत्र को उनके आंतरिक मामलों में बहुत हद तक दखल देने से रोकता है। सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात में तेल के कुएं खरीदने से लेकर वहां सैन्य बेस बनाने तक तो अमेरिका कामयाब रहा, लेकिन कभी भी अमेरिका ने वहां लोकतंत्र लाने की कोशिश नहीं की। वाजिब सी बात है, वहां पर सैन्य अड्डे बसाने के बहाने अमेरिकी सरकार ने लगभग पूरे मध्य पूर्वी क्षेत्र पर नजर रखी हुई है, खासकर ईरान और टर्की। हाल ही में हुए दो घटनाओं ने अमेरिकी और ईरान के बीच तल्खी पैदा कर दी है। ईरान ने उन चुनिंदा देशों में से एक है जो अमेरिका को बहुत सारे मौके पर अपने तल्ख तेवर दिखाता रहा है। ईरान के कुर्द फोर्सेस ने जो बगदाद, इराक और सीरिया में अपने समर्थन में जो सरकार बनाने की कोशिश की है, बेशक इन कारणों से अमेरिकी सरकार पूरी तरह बौखला गया था। शायद इसी कारण अमेरिका ने कुर्द फोर्सेस के हेड कमांडर कासिम सुलेमानी की हत्या करवा दी। हालांकि इस हत्या के बाद एक समय ऐसा लगा कि दोनों देशों के बीच घातक जंग होगी, लेकिन अभी कुछ और बुरा होना बाकी था। 1 दिसंबर 2020 को ईरान की राजधानी तेहरान के बाहर एक सड़क पर शुक्रवार को एक रहस्यमयी हमले में ईरान देश के महत्वपूर्ण परमाणु वैज्ञानिक मोहसिन फखरीजादेह की हत्या कर दी गई। हालांकि ईरान ने इसे अमेरिका और इजरायल का मिली भगत बताई है। आज अमेरिका के बाइडेन सरकार के सामने ईरान को संभालने और मध्य पूर्व एशिया में शांति स्थापित करने की गहरी चुनौती है। ऐसे ही ताजा तरीन खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे हिमकॉम न्यूज। धन्यवाद।